नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यह हमारा NPCIL का official paper है, जो कि NPCIL और BARC दोनों का सिलेबस सेम है। इस, इसका जो पेपर होता है और इसमें जो फर्स्ट स्टेज की बात है उसका हम बता रहे हैं कि दोनों का पेपर सब कुछ सेम होता है, सिलेबस सब कुछ सेम होता है। और जो समय है आपका साठ मिनट मिलता है, आपको पचास क्वेश्चन करना रहता है। इसमें आपका मैथ रहता है बीस क्वेश्चन, विज्ञान बीस क्वेश्चन, दस क्वेश्चन सामान्य जानकारी से रहता है। तो इस वीडियो हम लोग विज्ञान और सामान्य जानकारी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और जो लोग मैथ नहीं देखे हैं वो लोग मैथ का वीडियो इस आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है BARC के नाम से, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप अपना मैथ का पार्ट देख पाएंगे। तो आप लोग उसे ज़रूर देख लें। चलिए शुरू करते हैं। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन है, An object has mass m on earth, the mass of the object at moon. एक वस्तु का पृथ्वी पर द्रव्यमान m है तो चंद्रमा पर वस्तु का द्रव्यमान कितना होगा? तो देखिए, अगर कोई वस्तु है, अगर वह पृथ्वी पर उसका द्रव्यमान m है तो चंद्रमा पर जाएगा तो भी उसका द्रव्यमान m ही रहेगा। बट अगर यहीं पर वह भार की बात करता तो भार क्या हो जाता, चंद्रमा पर वह एम बाई सिक्स हो जाता। तो अगर पृथ्वी पर अगर किसी वस्तु का भार अगर m है, भार की बात कर रहे हैं, द्रव्यमान की बात नहीं, तो अगर आप उसे मून यानी कि चंद्रमा पर लेकर जाएंगे तो वह एम बाई सिक्स उसका भार हो जाएगा। बट द्रव्यमान हमेशा कांस्टेंट रहता है, इसलिए चाहे वह पृथ्वी पर रहे या चंद्रमा पर, द्रव्यमान हमेशा सेम रहता है। तो यहाँ पर एम करेक्ट आंसर हो जाएगा इक्कीस का ए। बाईस नंबर क्वेश्चन है, the most abundant gas found in atmosphere is. वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो देखिए, वायुमंडल में सबसे ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है, जो कि अठहत्तर परसेंट पाया जाता है। तो बाईस का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट होगा। अब है तेईस नंबर का क्वेश्चन कि which metal remains liquid at normal ambient temperature. कौन सी धातु सामान्य ताप पर तरल रहती है? तो जो मरकरी रहता है यह सामान्य तापमान पर तरल अवस्था में पाया जाता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है which among following is an acid. निम्न में से कौन सा एक अम्ल है? तो देखिए, अम्ल आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है एच सी एल, और ये आपका साधारण नमक है, और यह के ओ एच है, यह भी आपका लवण ही है, और P B S O four यह भी आपका लवण है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, at normal atmosphere pressure the boiling point of water is. सामान्य वायुमंडलीय दाब पर पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो देखिए, जो पानी का बॉइलिंग पॉइंट होता है वह हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है।
छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, colour of red litmus paper turns dot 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 when react with base. तो लाल लिटमस पेपर का रंग क्षार के साथ प्रक्रिया करने पर कौन से रंग का हो जाता है? देखिए जब लाल लिटमस पेपर क्षार के साथ क्रिया करता है तो उसका रंग नीला हो जाता है। तो 26 का यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए इसको याद करने के लिए बहुत आसान सा तरीका होता है, इसको याद कर लीजिए छलनी। छलनी आप लोग इसे याद रखिएगा कि जब भी आप क्षार, कोई भी लिटमस पेपर है, अगर वह क्षार के साथ क्रिया कर है तो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देगा। तो क्षार है तो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देगा। तो यहाँ पर क्षार की बात किया था, तो जब क्षार के साथ क्रिया करेगा तो जो लाल रंग रहेगा वह नीला में बदल जाएगा। अगर यहीं पर बात करें अम्ल का, तो अम्ल का आप इसे अनिल ऐसे रट लीजिएगा, अनिल आप नाम रट लीजिएगा कि अम्ल जो रहता है यह क्या करता है, नी-, जो नीला लिटमस पेपर रहता है उसको लाल कर देता है। तो छलनी और अनिल ये दोनों ट्रिक आप लोग याद रखिएगा, अम्ल नीले को लाल करता है। तो अब याद हो गया होगा आपको, अब ये भूलेगा नहीं। तो ये क्षार है तो क्षार क्या है, छलनी, लाल को नीला करेगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि at which degree Celsius water attains maximum density, कितने डिग्री सेल्सियस पर पानी अधिकतम घनत्व प्राप्त करता है? तो देखिए चार डिग्री सेल्सियस के पर पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन कैरी विच चार्ज। तो देखिए जो इलेक्ट्रॉन होता है वह ऋणावेशित होता है, जो प्रोटॉन होता है वह धनावेशित होता है, जो न्यूट्रॉन होता है वह उदासीन होता है या जीरो होता है। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which of the following contains maximum number of atom, इनमें से किसमें अधिकतम संख्या में परमाणु मौजूद रहेगा? तो देखिए आयतन सबका यहाँ पर सब कुछ सेम है, भार यानी कि सबका सेम है, अट्ठारह ग्राम अट्ठारह ग्राम अट्ठारह ग्राम। तो जिसका परमाणु भार या अणुभार बात करें तो जिसका अणुभार कम होगा वह उसमें क्या होगा कि जो परमाणु मौजूद रहेंगे वह ज़्यादा रहेंगे। तो इस एच टू ओ का परमाणु भार और ओ टू और सी ओ टू और सी एच फोर में अणुभार किसका कम है, तो सी एच फोर का अणुभार कम है। तो सी एच फोर का अणुभार अगर कम है तो इसमें क्या होगा कि ज़्यादा संख्या में परमाणु मौजूद रहेंगे। तीस नंबर क्वेश्चन है, ohm is denoted by symbol. Ohm का सिंबल क्या है? तो आपको भी पता होगा ओम का सिंबल इस तरह से होता है ओम, और आपको पता होगा ये पाई का सिंबल है, ये ओमेगा का सिंबल है, ये लेमडा का सिंबल है।
इकतीस नंबर क्वेश्चन है, which among following gas is inflammable, निम्न में से कौन सी गैस ज्वलनशील है? तो देखिए ज्वलनशील आपका हाइड्रोजन होता है, यही आपका ज्वलनशील गैस है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, speed of light in vacuum is in metre per second. तो वैक्यूम में प्रकाश की गति तीन गुणे दस के घात आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, an example of non luminous object is, गैर दीप्त वस्तु का एक उदाहरण कौन सा है? तो देखिए गैर दीप्त वस्तु का जो उदाहरण है वह है आपका मून यानी कि चंद्रमा है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, chemical symbol of sodium is, sodium का रासायनिक प्रतीक क्या होता है? तो सोडियम का रासायनिक प्रतीक एन ए होता है। ये सिलिकॉन का है, ये सी ऑप्शन जो दिख रहा है ये पारे का है, ये टिन का है, डी नंबर। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, value of Avogadro number is, Avogadro संख्या का मान कितना होता है? तो देखिए जो एवोगाड्रो संख्या का मान होता है वह छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस के पावर तेईस होता है। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर कि periodic table is based on, आवर्त सारणी किस पर आधारित होता है? तो जो आवर्त सारणी होता है यह आपका परमाणु संख्या पर निर्धारित या आधारित होता है। तो यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, परमाणु संख्या या एटॉमिक नंबर। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, in which process heat is transmitted without any medium, किस प्रक्रिया में ऊष्मा बिना किसी माध्यम के संचारित होती है? तो जो विकिरण माध्यम होता है उसमें ऊष्मा जो रहता है वह बिना किसी माध्यम के संचारित हो सकती है, जबकि कंडेंसेशन के लिए यह आपका ठोसों में होता है, कन्वेक्शन आपका द्रवों में होता है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, which of the following element is metal, निम्न में से कौन सा पदार्थ धातु है? तो आपको पता होगा कि जो चांदी है यह आपका धातु होता है, बाकी ये फ्लोरीन, फास्फोरस और सल्फर ये सब अधातु हैं। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, a normal human ear can hear sound of frequency, एक सामान्य मानव कान कितने तक की आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकता है? तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की आवृत्ति को सुन सकता है। तो 20 हर्ट्ज या 20 किलो हर्ट्ज का है, बात एक ही है। तो 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक की आवृत्ति को एक सामान्य मानव कान सुन सकता है। चालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the hardest substance, सबसे कठोर पदार्थ कौन होता है? तो जो डायमंड यानी कि हीरा जो रहता है वह सबसे कठोर पदार्थ होता है, और सोना जो होता है यह सबसे ज़्यादा मैलिएबल होता है।
इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर अब जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन आ गए। Under PM Kisan scheme the eligible farmers will get yearly income support of rupees PM PM Kisan योजना के तहत योग्य किसानों को कितने रुपए की वार्षिक आय की सहायता मिलेगी? तो आपको भी पता होगा ये छः छः हज़ार रुपये दिया जाएगा वार्षिक में, और यह तीन किस्त में दिया जाता है दो दो हज़ार रुपये करके। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, Which bank is not the part of bank merge process? कौन सा बैंक बैंक विलय प्रक्रिया में शामिल नहीं है? तो आपको पता होगा कि बैंक ऑफ बड़ौदा, देना बैंक और विजया बैंक ये आपस में मर्ज हो चुके हैं, जबकि इलाहाबाद बैंक यह मर्ज नहीं हुआ है। तो यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि विलय प्रक्रिया में इलाहाबाद बैंक शामिल नहीं है। अब बात करें तिरालीस नंबर का, तो which river finally falls into Arabian Arabia Sea? तो अरबियन सी में यानी कि अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? तो देखिए जो नदी अरब सागर में गिरती है वह नदी रहता है ताप्ती। तो ताप्ती नदी अरब सागर में जाके अंत में मिलती है या गिरती है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, Saffron colour in our national flag represents. हमारे राष्ट्रीय ध्वज में केसरिया रंग किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ और करेज का, तो शक्ति और साहस का प्रतिनिधित्व हमारा झंडे में जो केसरिया रंग रहता है वो करता है प्रतिनिधित्व। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, Shri dot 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 is the current minister of home affair of India. Shri dot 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 Bharat के वर्तमान गृह मंत्री कौन है? तो देखिए भारत के जो वर्तमान गृह मंत्री हैं वह अमित शाह हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, Commodore is one of the rank of the Indian. Commodore भारतीय डॉट डॉट में एक रैंक है। तो देखिए जो कमोडोर है यह क्या है कि नौसेना जो रहती है उनमें से एक रैंक है। इक्वेटर पासेज ओवर, तो भूमध्य रेखा किसके ऊपर से गुजरती है? तो देखिए जो भूमध्य रेखा है यह इंडोनेशिया के ऊपर से गुजरती है। तो यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, इंडोनेशिया। अब अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, smallest bone is situated in humans. मानव में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो देखिए जो मानव में सबसे छोटी हड्डी होती है वह कान की हड्डी होती है, जिसका नाम होता है स्टेपीज। तो स्टेपीज जो होती है कान की हड्डी वह सबसे छोटी होती है, और सबसे बड़ी जांघ की हड्डी होती है जिसे फीमर कहते हैं, वो सबसे बड़ी होती है। उनचास नंबर क्वेश्चन है, 2019 आईपीएल विनिंग टीम इज. 2019 का आईपीएल विजेता टीम कौन है? तो एमआई है, आईपीएल 2019 का विजेता। A candidate must be minimum which year of age to contest election for president of India. राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति पद के चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? यह 35 साल की आयु पूरा करने के बाद आप भारत के राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं और उसमें आपका योग्यता भी होनी चाहिए। तो ये हो गया हमारा दोस्तों कंप्लीट। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ें और अपने दोस्तों को भी जोड़ें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.